Hello guys good afternoon everyone कैसे हैं आप सब लोग? गाइस आप लोगों का, जिनका स्टूडेंट्स का मेंस का एग्ज़ाम है all the best all the students I know आपका मेंस का मैथ्स पेपर हो चुका है और नेक्स्ट जो आपका पेपर है वो है इंग्लिश तो आप लोगों को बिल्कुल भी नहीं घबराना है। आपको बस चीज़ें क्या क्या दिमाग में रखनी है, वो ये है कि आपको पेपर क्वेश्चन को बहुत ध्यान से रीड करना है, ठीक है, कौन सा क्वेश्चन दिया है और क्या पूछा है। आप हड़बड़ी करेंगे तो क्वेश्चन ठीक से नहीं पढ़ पाएँगे और आपसे मिस्टेक्स होंगी। तो क्वेश्चन को ध्यान से पढ़ना है, एक क्वेश्चन में बहुत ज़्यादा टाइम नहीं लगाना है, ठीक है। और आ, कुछ जैसे नरेशन, वॉइस, इन सबको नरेशन के वॉइस के आपको एलिमिनेट करके करना है। क्लोज टेस्ट को आपको ध्यान से रीड करना है पहले और फिर ऑप्शंस पे टिक करना है, ठीक है। आप लोग ऑप्शंस को एलिमिनेट करो अगर आपको कंफ्यूजन आ रही है। इंग्लिश वोकेबलरी की बात करूँ तो कैलकुलेटेड अगर आप गेस भी करते हैं तो कैलकुलेटेड गेस करना, क्योंकि ज़्यादातर आपने देखा होगा कि तीन सिनोनिम आ जाते हैं, एक अलग वर्ड आ जाता है, ऑड वन आउट होके आंसर आ जाते हैं। मगर कैलकुलेटेड गेस ही करिएगा, अगर नहीं आता तो ब्लैंकली एकदम तुक्का नहीं मारेंगे, ठीक है। और आपको पैराजम्बल पैराजम्बल को मैंने आपको कहा था एलिमिनेट करो ऑप्शंस, डायरेक्टली ऑप्शंस को देखोगे और एलिमिनेट करोगे, आपसे बहुत इजीली आपसे पैराजम्बल बन जाएँगे, ठीक है। आरसी अगर आपकी रीडिंग कमज़ोर है तो फटाफट क्वेश्चन रीड कर लो और देन गो फॉर आरसी, ठीक है। मगर किसी में सबसे इंपॉर्टेंट गाइस, इंग्लिश में लोगों स्टूडेंट्स के पेपर छूट जाते हैं, तो इंग्लिश में आप लोग टाइम को ध्यान रखिएगा, ठीक है। आप लोगों को किसी एक क्वेश्चन में बहुत ज़्यादा टाइम लगाना है, ओके। आपको बहुत स्मार्टली पेपर देना है ज़्यादा, और ऐसा लगे कि अगर आपको एक क्वेश्चन बिल्कुल भी नहीं आ रहा तो फालतू के तुक्के ना मारे, क्योंकि मेंस में इंग्लिश में लोग बहुत ज़्यादा नेगेटिव्स करके आते हैं। तो बस यही चीज़ें ध्यान से पढ़ना है। नरेशन वॉइस में ध्यान रखना कि आपको नरेशन में एक्टिव पैसिव करना है, वॉइस करना, क्योंकि क्वेश्चन आपको घुमा के कंफ्यूज करके देगा, ठीक है जी। बस यही सारे पॉइंट्स हैं। और रिलैक्स होकर पेपर तो मज़ा आएगा पेपर देने में, तुम लोगों को अच्छा लगेगा कि यार बहुत अच्छी मेहनत की है और एग्ज़ाम अच्छा जा रहा है, ठीक है। खुश रहना है। अगर एक आधा क्वेश्चन आपसे गलत हो गया या एक आधा क्वेश्चन आपको नहीं आ रहा तो अपने होप को लूज़ नहीं करना है, क्योंकि अगर हम होप लूज़ कर देते तो जंग हम आधी वहाँ पे हार चुके होते हैं, तो वो बिल्कुल भी नहीं करेंगे। आपको एक आधा क्वेश्चन नहीं आता स्किप करो और आगे बढ़ो, ठीक है। डाउटफुल है तो उसको मार्क करो और आगे बढ़ो, मगर आप लोग वहाँ पे एक क्वेश्चन को लेके ईगो में नहीं रहेंगे, रिलैक्स होके पेपर देंगे। तो ऑल द बेस्ट गाइस, बढ़िया से पेपर दीजिएगा। मैं आप लोगों के आपके एग्जाम के बाहर आने का भी वेट कर रही हूँ, मुझे बताइएगा, कॉल ज़रूर कीजिएगा कि पेपर कैसा गया। Okay guys, bye bye, take care, all the best guys.